शहर की इस भीड़ में चल तो रहा हूँ, शहर की इस भीड़ में चल तो रहा हूँ, जहन में पर गाँव का नक्शा रखा है। जब जिला आजमगढ़ सदर तहसील ऊँचा गाँव का कोई लड़का प्रदेश की सबसे प्रतिष्ठित परीक्षा उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग UPPSC क्वालिफाई करके डिप्टी जेलर बनकर आपके संग बैठा हो तो इससे बेहतरीन कोई और शेर आपके जहन में आ नहीं सकता। जी हाँ, ये सादा बादा सीधा सा लड़का अब डिप्टी जेलर बनेगा और सारे अपराधियों पर लगाम रखेगा। डिप्टी जेलर में सेकेंड रैंक पाई है Kundan Singh ने। आज Kundan Singh हमारे साथ हैं और इनसे इनकी तैयारी के समय से हमारा जुड़ाव है। जब ये हमसे पढ़ने सीखने के दौरान इनकी मुलाकात हुई और इन्होंने ऑनलाइन हमसे पढ़ना शुरू किया, तो तब से जब इनके लगातार ये 2018 से तैयारी कर रहे हैं, दो, मतलब 2018 से पीसीएस दे रहे हैं। और मज़े की बात यह है कि पहले 2018 में ही इन्होंने मेंस दिया था, बस कुछ नंबर से चूक गए थे। इन्होंने पेपर अंग्रेजी मीडियम में लिखा, जो पहला पर्चा होता है हिंदी का उसमें बड़े कम नंबर आए, हाँ, लगभग सत्तर वत्तर, तो उस चक्कर में चूक गया, वरना ये ये 2018 में ही पीसीएस हो गए होते। बहरहाल उसके बाद एक लंबी यात्रा चली और फाइनली 2023 में ये डिप्टी जेलर रैंक में सेकंड रैंक पर आए हैं, आज हमारे संग हैं। तो इस यात्रा में जो कठिनाइयाँ आई उन कठिनाइयों को देखने के बाद आ, एक शेर और याद आ रहा है और वो ये है कि उसे गुमा है, उसे गुमा है कि मेरी उड़ान कुछ कम है, उसे गुमा है कि मेरी उड़ान कुछ कम है, मुझे यकीन है ये आसमान कुछ कम है, मुझे यकीन है ये आसमान कुछ कम है। तो मैं चाहता हूँ अपने उस आसमान की यात्रा आज कुंदन खुद से बताएँ। और मैं शुरू कुंदन करना चाहूँगा कि जब तुमको पता चला, सबसे पहले बताओ रिजल्ट देखा किसने, और जब देखा तो तुमको पता कैसे चला, और वो पहला रिएक्शन मैं जानना चाहता
जैसे सर रिजल्ट के दिन तो ये पता चल ही जाता है कि रिजल्ट आने वाला है।
हूँ।
तो मैं संजोग से एक दिन पहले ही गांव चला गया था कुछ काम की वजह से। तो शाम तक धुकधुकी बढ़ रही थी कि रिजल्ट आ जाएगा, रिजल्ट आएगा। तो मैं मेरा यह वो रथा है कि मेरा रिजल्ट कोई और देखे, क्योंकि मुझे लगता है कि मैं देखूंगा तो नहीं होगा। तो तो मैं अपना मोबाइल साइलेंट करके, ठंड थी तो बाहर आग जलाई थी तो उसमें हम लोग से बैठे थे, मोबाइल साइलेंट थी। तो हमारे मित्र हैं आशुतोष पांडे जी, तो उन्होंने जब रिजल्ट आ गया फाइनली साढ़े आठ बजे के आसपास, तो उन्होंने कॉल करके, मतलब मेरे में कॉल किया तो तो साइलेंट था तो फ़ोन उठ नहीं रहा था। तो मेरा भांजा है तो उसको नंबर था इनके पास, उन्होंने उनको बताया तो उसने मुझे फिर बताया, तो उससे पता चला। फिर परिवार वालों में सबकी खुशी, मतलब वही कि सब लोग खुश थे कि सिलेक्शन हुआ है पीसीएस में, और बाकी तुरंत जो है भगवान के यहाँ, मतलब घर में मंदिर है तो तुरंत ही भगवान के यहाँ ले गए कि भाई आशीर्वाद लीजिए।
अच्छा, परिवार वालों क्या रिएक्शन था? अच्छा, जब जब रिजल्ट की खबर सुनी तो आप क्या कर रहे थे घर में, क्या?
सर मैं वही रोटी सेक रहा था।
अच्छा।
जी आग जली हुई थी लकड़ी वाली तो हम लोग रोटी सेक रहे थे बाहर करकट में।
हम्म।
हाँ जी कोई खाने की तैयारी हो रही थी साढ़े आठ जी।
और रिज़ल्ट आ गया।
तो माता जी तो खा ही नहीं पाई खुशी के मारे।
आए हाय।
मैं क्या है कि मैं तो खाने वाला आदमी हूँ तो खा लिया पूरा। खुशी। जी।
ये बढ़िया है। अच्छा कुंदन एक सवाल ज़िंदगी में जब हम सब कॉमन रहते हैं, जब तैयारी कर रहे होते हैं तो हमारे दोस्त होते हैं, साथी होते हैं और अचानक से एक रिज़ल्ट हमको कुछ खास बना देता है। वही लोग जो अब तक हमारी सुन नहीं रहे होते हैं हमसे सुनना चाहते हैं। मैं चाह मैं जानता हूँ कि तमाम सारे छात्र चाहते होंगे कि आखिर पीसीएस की स्ट्रेटजीज आपकी क्या रही, आपने प्रीलिम्स के लिए कैसे पढ़ा, मेंस के लिए कैसे पढ़ा, और सबसे पहले आपने पढ़ाई की शुरुआत, मतलब जो पीसीएस का पहला अटेम्प्ट था वो कब से शुरू किया और क्या-क्या कमियां रही कि आपने हमको बताया अभी कि 2018 में आपने दिया और उस बार मेंस आपने पहली बार में किया लेकिन हो नहीं पाया और फिर आगे नहीं हो पाया और फाइनली अब हुआ, क्या चेंजेस आए? सबसे पहले तो मैं चाहूँगा प्रीलिम्स की स्ट्रेटजी के बारे में बताएं कि बच्चों को क्या रखनी चाहिए।
सर जी वो पीसीएस का प्रीलिम्स होता है वो मतलब 2018 से इसमें बहुत ही चेंजेज आए हैं इसकी प्रकृति में। तो सर 2018 से सिलेबस भी चेंज हुआ था, एक एकदम UPSC पैटर्न पे हो गया था, निगेटिव मार्किंग भी आ गई थी। तो सर 2018 की जो परीक्षा थी उससे जो है मैंने मतलब तैयारी शुरू की थी। तो वहाँ पे सर जैसे मेरा मेन फोकस था कि प्रीवियस क्वेश्चन को मैंने अच्छे से किया था, तो उसके लिए घटना चक्र की पूर्वावलोकन मैंने ली थी। और बाकी सर जैसे घटना चक्र की एक आई दृष्टि आती है वो किया था। बाकी लूसेंट पे मेरा बड़ा भरोसा रहता है तो लूसेंट जी के मैं बहुत पढ़ता था। जी सर। और जैसे फैक्चुअल इसमें चीज़ें ज़्यादा आती हैं तो सर जैसे आयोग जो पेपर करा रहा है, जैसे आरओ का करा या एपीएस का हुआ, इंजीनियरिंग सर्विस का हुआ, एग्रीकल्चर सर्विस का हुआ, उस समय सर उसका होता था एसीएफ आरएफओ का, तो उसके जो मैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन होते थे तो उसको मैं खरीद लाया था। उससे मतलब एक क्वेश्चन बैंक पता चल जाता है कि आयोग किस प्रकृति से सवाल पूछ रहा है। बाकी उसके जो ऑप्शंस होते हैं उससे भी आयोग अगले ईयर में सवाल बना देता है। जी, तो वही आप थोड़ा सा माइन्यूट में अगर जाएंगे तो आपको काफ़ी चीज़ें मिल, आप पहले से ही ये प्री एजम्पशन कर पाएंगे कि काफ़ी चीज़ें जो साठ सत्तर सवाल हैं आप आराम से कर पाएंगे अपनी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की ही तैयारी से। बाकी करंट अफेयर इसमें मेन रहता है क्योंकि तीस पैंतीस सवाल आते हैं, तो उसके लिए आप मतलब एक दो सोर्स करते रहिए, जैसे घटना चक्र हुआ, बाकी उसकी आई दृष्टि मैगजीन हुई, बाकी यूट्यूब पे भी अब काफ़ी चैनल्स आ गए हैं। हाँ, तो मतलब करंट जो है आपको तीन चार महीने पिछले वाले जो जिस दिन भी, जैसे अब सत्रह मार्च को एग्जाम होने वाला है तो जनवरी फरवरी का जो करंट होगा वो सबसे मोस्ट इम्पॉर्टेंट होगा। हाँ, क्योंकि पेपर उसी टाइम बनता है तो क्वेश्चन ज़्यादा आता है। तो प्रीलिम्स के लिए सर यही स्ट्रेटजी थी। एक चीज़ सर इसमें और मैं बताना चाहता हूँ।
कि सर जैसे डेढ़ सौ सवाल आते हैं उसमें मतलब जैसे मेरा ये कि मुझे साठ सत्तर ही सवाल आते हैं और बाकी सवाल में मुझे डाउटफुल लगता है।
अच्छा।
तो मैं शुरू में मेरी स्ट्रेटजी यही रहती है कि डेढ़ सौ क्वेश्चन मैं एक बार रीड कर लूँ और जो जो मुझे एग्जैक्टली एब्सोल्यूट आ रहे हैं तो मैं साठ सत्तर सवाल जितने भी मुझे आते हैं वो कर लेता हूँ।
हम्म। उनको कर।
इसके बाद मैं दूसरी रीडिंग में यह करता हूँ कि जो भी मुझे डाउटफुल लगते हैं उनको मैं अटेम्प्ट करने की कोशिश करता हूँ और बाकी मैं मतलब 136 क्वेश्चन लगभग अटेम्प्ट करने का मेरा यह रहता है। हाँ 136 और बाकी मतलब मेरा यही रहता है कि मेरा 100 सवाल सही हो और 30 क्वेश्चन गलत हो तब भी मैं 90 95 पर करूँ।
अच्छा चूँकि आपने प्रीलिम्स के लिए तो ये सही है कि पूर्वावलोकन या पुराने सालों के पेपर अच्छे से पढ़ लिया जाए और बाकी बेसिक कंटेंट आपको पढ़ना पड़ेगा या तैयारी करनी पड़ेगी। मुख्य परीक्षा आपने 18 से ही मतलब आ, ये बड़ी बात होती है कि कोई बंदा पहला अटेम्प्ट दे और पहले अटेम्प्ट में ही वो अपना पीसीएस का मेंस दे। तो क्या रहा रणनीति आपकी मुख्य परीक्षा की? आपने 18 दिया 19 दिया और उसके बाद आप लगातार देते रहे फाइनली इसमें सेलेक्ट हुए तो पहले वाले क्यों नहीं हो पाए और बाद वाला क्यों हुआ? ये डिफरेंस।
सर जब मतलब मेरा ग्रेजुएशन जो है 2017 में कंप्लीट हुआ था, उसके बाद मैं सिविल सेवा की तैयारी में दिल्ली चला गया था। तो फिर सर जब मैं लौट के प्रयागराज से मेरी तैयारी हुई है तो वहाँ पे उसमें मैंने तैयारी की थी काफ़ी डाइवर्स विषयों पे। तो मतलब प्रीलिम्स तो मेरा क्लियर हो गया था, लेकिन मेरी मेंस की तैयारी नहीं थी।
नहीं।
हाँ मैंने फैक्चुअल चीज़ें पढ़ी हुई थी तो वो हो गया, लेकिन मेंस की तैयारी मैं कर नहीं पाया और उस उस समय मैं बहुत मतलब कह सकते हैं कि नाइव था।
हम्म।
हाँ चीज़ें अभी और मैंने गाइडेंस और मेंटरशिप भी नहीं ली। तो और सबसे बड़ा उसमें हर्डल मेरा रहा क्योंकि हिंदी मैंने एकदम नहीं पढ़ा है, तैयारी नहीं किया।
अच्छा।
मुझे लगा कि मैं हिंदी में बहुत अच्छा हूँ तो मैं उसमें तो नंबर ला ही दूँगा।
ला ही दूँगा।
जी तो सर जब मेंस का रिजल्ट आया तो मेरा बीस बाईस नंबर से ही रुका था, सात सौ पैंतालीस नंबर थे मेरे उसमें, लेकिन सर जो हिंदी थी वो इकहत्तर नंबर ही मिला था डेढ़ सौ को, डेढ़ सौ नंबर में से।
आए।
तो सर वहाँ मुझे लगा मैं लैग कर गया।
मतलब अगर उस बार ही पंचानवे हो गए होते।
जी सर, तो मेरा हो गया होता। तो हिंदी की वजह से मुझे लगता है कि उसमें मेरा सिलेक्शन रुक गया मेंस।
अच्छा आप मीडियम आपका क्या रहा? इंग्लिश मीडियम हिंदी
सर मैं C B S E board से पढ़ा हूँ तो इंग्लिश मीडियम ही रहा है, बाकी हिंदी से भी मतलब मेरा जुड़ाव लगाव रहा है, कविताएँ सुनना, लिखना और
लगा। अच्छा आपने पेपर किस मीडियम में दिया है?
sir paper sir English medium में जी।
English medium में दिया है। अच्छा। तो ये पहली यात्रा रही और जब आप 18 और 19 और लगातार दे रहे थे तो जो शुरू के नहीं हो पा रहे थे मतलब आपने मेंस के लिए एग्जैक्टली क्या किया? क्योंकि इस बार जब प्री हो जाएगा तो प्री के बाद जो मेंस के लिए समय बचेगा बेसिकली मुझे लगता है कि आप जो पहले से पढ़ के रखते हैं उसी को रमा करते हैं। तो उन जो हमारे पास समय होता है प्री और मेंस के बीच में उसमें क्या करना चाहिए?
मेरा वही अट्ठारह में फेल होने का रीज़न मेरा मेंस में यही था, क्योंकि प्री से पहले मैंने मेंस की तैयारी ही नहीं की।
हम्म।
हाँ तो मेंस की तैयारी प्रीलिम से पहले हो जानी चाहिए।
ये
जी, और सर एक चीज़ है कि अब सिलेबस जो है ऑप्शनल हट गया है तो जो है यूपी का वेटेज बढ़ता जा रहा है, मेंस में भी प्रीलिम्स में भी। तो हमें जो है अगर हम लोग यूपी में ऐसे प्रशासक बनना चाहते हैं तो यूपी का तो पूरा एकदम जानकारी चाहिए, आर्थिक, सामाजिक, शैक्षणिक, मतलब हर चीज़ उत्तर प्रदेश का जानना होगा। बाकी मेंस के लेवल पे मुझे लगता है कि जो मेरे अंदर कमियां रही हैं कि मेरा तीन मेंस रुक गया, तो उसमें मेरे यही कमियां रही कि मैं आंसर राइटिंग करने में बहुत आलस करता था और मतलब सोचता था कि सिर्फ मैं आंसर पढ़कर ही आंसर लिख लूँगा। और सबसे बड़ी मेरी स्ट्रेटजी की कमी रही, मुझे ऐसा लगता है कि मैं अपने आंसर को मतलब जो बीस क्वेश्चन आते हैं मेंस में, एक जी एस वन में, जी एस टू में, उसको मैं स्ट्रेटजाइज नहीं कर पाया कि उस क्वेश्चन को मुझे बीसों क्वेश्चन को कैसे करना है। जी, तो सर वो गलती जब मैंने एक मतलब मेरा दोस्त था जो सेलेक्ट हुआ था, तो उससे मैंने काफ़ी टिप्स लिए और उसने मुझे ईमानदारी से टिप्स दिए। तो उसने जैसे सर बताया कि जो तीन घंटे होते हैं मेंस के, तो उसको सर उसने एक एक घंटे के मतलब पार्टीशन बांट दिया। तो सर जैसे उसने मुझे बताया, जैसे मैं क्या करता था कि शुरू से ही पहले क्वेश्चन से ही शुरू कर देता था लिखना। अब बीसवें तक जाते जाते क्या होता था कि जो मैं बारह नंबर के क्वेश्चन आते हैं उनके साथ न्याय नहीं कर पाता था, क्योंकि उसमें तीन पेज होते हैं आंसर के लिए और डेढ़ पेज लिखते लिखते मुझे लगता था कि अगला वाला न छूट जाए, इसलिए वो भी लिखने लगता था और कंक्लूजन मतलब एक उसकी बॉडी फॉर्मेट नहीं बन पाता था। तो वही मतलब मुझे मेरी मेरी मेन गलती थी। तो मैंने उससे वो स्ट्रेटजी सीखी और उसने मुझे ये बताया कि आपको जो तीन घंटे हैं उसमें सबसे पहले बारह नंबर वाले क्वेश्चन करने हैं, जिसमें है कि पहले घंटे में मुझे सात या छः क्वेश्चन बारह नंबर वाले कर लेने हैं। जी, और सर दूसरे घंटे में मुझे जो बारह नंबर वाले चार क्वेश्चन बचे हुए हैं वो करना है करना है, और जो आठ नंबर वाले हैं उसमें भी मुझे कोशिश करना है कि दो या तीन अटेम्प्ट हो जाए, ताकि जो लास्ट का आवर होता है जिसमें पैनिक होता है कि मेरा क्वेश्चन छूट ना जाए, तो उसमें मुझे लग्जरी रहे टाइम का कि हम लोग सात मिनट में मतलब सात क्वेश्चन कर लें और बाकी जो कुछ छूटा उटा है पेपर में उसको एक बार देख लें। जी, यही स्ट्रेटजी है।
अच्छा तो आप कितने घंटे लिखते थे और तैयारी आपकी कितने घंटे की रही? मतलब फिर आपने जब प्रैक्टिस शुरू की तो कितने घंटे आपने लिखा?
जी सर, जैसे मैं तीन घंटे का शेड्यूल बनाता था, हाँ, जैसे पेपर होता है नौ से बारह और एक दो से पाँच, तो मैं कोशिश करता था कि लाइब्रेरी में बैठ के एक टेस्ट पेपर लिख लूँ। जी तो, तो सर जैसे मैंने दृष्टि में मेंस टेस्ट सीरीज ली थी इस बार, तो उसमें वीकली होता था, तो उसमें एक वीकली शेड्यूल होता था कि इस वीक में इस पेपर का होगा, तो उस वीक में मैं उतनी तैयारी करके जाता था और उसमें टेस्ट देता था। बाकी उसमें जो कमियां फीडबैक आए हैं तो मैं आके उस फीडबैक को लेकर एक बार फिर से वही टेस्ट फिर लिखता था।
इस बार यही थोड़ा मेहनत रही जिसकी वजह से।
ये जो बात इन्होंने बताई, इसको कंक्लूज़न के तौर पर जो मैं जनरली क्लासेस में बताता रहता हूँ वो यही कि प्रीलिम्स के लिए आपको जीएस ऑब्जेक्टिव लेवल पर तैयार होनी है प्रीवियस ईयर पेपर के साथ, और मेंस लेवल पर लिखना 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 लिखना, यही मूल मंत्र है। क्योंकि वो चार दिन में हमको लगता है तीन तीन छः चौक चौबीस घंटे, हाँ चौबीस घंटे चैन नहीं रहता, चौबीस घंटे आपको लिखना है।
चैन नहीं रहता।
और ये जो पहले बता रहे ना कि पहले खाली पढ़ के सोचे लिख लेंगे, हम्म हम हमने हाँ हम्म।
हाँ, मतलब आंसर पढ़ के मुझे लगता था, आंसर पढ़ के मुझे लगता था कि ये क्या है, ये तो मुझे आता है, मैं लिख लूँगा। लेकिन सर एक्चुअल एग्जाम में जब आप बैठते हैं, प्रेशर होता है, तो आप नहीं लिख पाते हैं।
तो असली चीज़ ये है कि लिखने की आदत ज़रूरी है। अच्छा, इस बीच एक किस्सा हम सुनना चाहेंगे कि आपको हम कहाँ मिल गए, कैसे भटक के मिल गए? <laughs>
सर मतलब हिंदी की तैयारी मेरी कमज़ोर थी, तो मुझे मतलब 2020 में अनअकैडमी का पता चला, तो उसमें मैंने उत्तर प्रदेश कैटेगरी में सब्सक्रिप्शन लिया।
हम्म, हम्म,
सर तब मुझे आपके बारे में पता नहीं था, लेकिन जब मतलब एक दो क्लासेज मैंने आपकी की, तो सर धीरे धीरे मुझे लगा कि मतलब ये तो गुरुजी हिंदी का मतलब महात्मा है, ऐसी ऐसी हिंदी मतलब सर मैंने सीखी कि अब मेरे नंबर सौ से पार ही आते हैं।
हम्म।
मेरे
गजब है, मतलब ये ये सात दिन पढ़े फिर हमारे चक्कर में फंस गए।
तब से सर फंसे हुए हैं।
बढ़िया है। अच्छा, तो हिंदी के लिए जिसको सबसे इग्नोर्ड सब्जेक्ट माना जाता है, मैं बहुत जिम्मेदारी से कहता हूँ कि पीसीएस के बच्चे हिंदी को लगता है कि अरे ये तो कर लेंगे, और जनरली मैं देखता हूँ कि सिविल के कोचिंग्स हिंदी की तैयारी नहीं करवाती है, और जबकि वो ऐसी चीज़ है जिसमें आप नब्बे के ऊपर तो हर हाल में ला ही सकते हैं, आप सौ ला सकते हैं, एक सौ पाँच, एक सौ दस तक ला सकते हैं डेढ़ सौ में। अगर आप औरों से बीस नंबर लीड करके ले जाएँ तो आप क्या मज़ा ला सकते हैं कि आप कम से कम बीस नंबर का डिफरेंस हिंदी से दे सकते हैं। तो मुझे लगता है एक बात एक हिंदी अध्यापक होने के नाते मैं आपसे कहूँगा कि हिंदी को कमज़ोर नहीं लेना है, और एक बार आइए संगत कर लीजिए तो सब ऐसे ही हो ही जाता है। अच्छा, इस बीच एक बात हमारे मन में आ रही है, एकदम गांव के छोरे, हाँ बताते हो कि धानों लगवाए हो, हाँ लेयो लगवाए हो, और क्या कहते हैं चारा वारा भी काट लाए हो, तो ये बताओ ये गांव से ये, ये डिप्टी जेलर की यात्रा के बीच वो गांव के थोड़े किस्से बता दो, कैसे रहा बचपन, कैसे रहा, कितना पीटे गए हो, कौन कौन पीटा है घर में, छोटे हो बड़े हो, एक बार जरा आप घर परिवार के बारे में, क्योंकि एक बात समझ लीजिए, ज़िंदगी में जब कोई सफल होता है तो उस सफलता में वो जितना खुश होता है उसके माता पिता उससे हज़ार गुना खुश होते हैं। तो हम चाहते हैं कि अपने मम्मी पापा के बारे में, अपने परिवार के बारे में कुंदन ज़रूर बताएं। कुंदन।
तो मेरी सर ग्रामीण पृष्ठभूमि है और सर जिसमें मेरे पिताजी खेती बाड़ी करते हैं, किसान है, प्रॉपर किसान है, माताजी घर पे ही रहती है। बाकी सर मैं मतलब चार भाई और तीन बहनें हैं।
तो तो सर मतलब मुझे बचपन से ये था क्योंकि सब मैं सबसे छोटा था तो ये था कि इसको पढ़ाना है, इसको खेती बाड़ी में नहीं लगाना है।
हम्म। हम्म। नहीं लगा।
जी तो उन्होंने, अब मेरा क्या था, मैं छोटे पर बदमाश था, पढ़ाई उन करता नहीं था और दिन भर खेलता रहता था। तो जब मेरा पहली बार एडमिशन हुआ तो मैं रोज़ रोने लगता था, कभी पेट दर्द कर रहा है, कभी ये दर्द कर रहा है। तो मैं पढ़ने नहीं जाता था, पढ़ने में कोताही करता था। तो मेरे भैया लोग, माता पिताजी तो बहुत नहीं मारे हैं, लेकिन भैया लोग काफ़ी कूटे उस उस दौरान।
हम्म।
हाँ।
मतलब ये कुटा हुआ जेलर है।
सर मतलब पढ़ाई के लिए मेरे घर वालों ने बहुत प्रयास किया मेरे लिए।
प्रयास।
हाँ और मैं धीरे धीरे उसके प्रति सीरियस होता गया। शुरू में तो मतलब बहुत मार खाना पड़ा।
हम्म।
जी, आज भी याद करता हूँ तो <laughs> सोचता हूँ अगर अगर उन्होंने उतना कड़ाई नहीं की होता तो शायद आपके सामने सर आज नहीं होता।
हाँ। तो ये भाइयों का प्रेम और उनका दुलार, जैसे अंतर हाथ सहारे दे बाहर बाहर चोट, तो परिवार के सदस्य जब आपके साथ कड़ाई करते हैं, आपको कुछ डांटते फटकारते, या हमारे जैसे गुरु कभी आपको ऐसे हाँ कहते हैं ठीक नहीं कर रहे हो, डांटते फटकारते, तो उसका उद्देश्य यही होता है कि आप बेहतर करें, और आपने बेहतर किया। अच्छा, ये आपने तैयारी की शुरुआत कैसे की? आप एकदम गांव से थे और आपकी पढ़ाई कहाँ से हुई और आप कहाँ कहाँ से फाइनली आप इस मोड़ पर आए, ये एक बार।
मेरी सर शैक्षिक पृष्ठभूमि यह रही है कि मैंने गांव में ही क्लास फोर्थ तक पढ़ाई की है। इसके बाद मेरे भैया ने एडमिशन करा दिया आजमगढ़ के ही चिल्ड्रन कॉलेज में, तो वहाँ मेरी सीबीएसई बोर्ड में एडमिशन हुआ था। तो क्लास फिफ्थ से क्लास ट्वेल्थ तक पढ़ाई मेरी वहीं हुई है। फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ में मेरा ट्वेल्थ है, लेकिन सर मेरा इंटरेस्ट जो है क्लास नाइन से ही मानविकी विषयों में, करंट अफेयर में, न्यूज़पेपर में, जीके में ये रहा है। तो ट्वेल्थ के बाद मैंने जब यह देखा कि मेरा इंटरेस्ट है, तो मुझे लगा कि मेरे अपने इंटरेस्ट को ही परसू करना चाहिए। मैंने यूनिवर्सिटी ऑफ इलाहाबाद से बैचलर ऑफ आर्ट्स में जी सर किया, जिसमें मेरे विषय एंशिएंट हिस्ट्री, ज्योग्राफी और पॉलिटिकल साइंस थे।
एक बात मैं यहाँ जोड़ना चाहूँगा कि ये इंटर पीसीएम इंग्लिश मीडियम पढ़ने के बाद ये पूरी तरह से इनको ये पता चल गया कि हमें करना क्या है। तो बीए करना कोई कमजोरी वाली बात नहीं है, बस आपके सामने लक्ष्य होना चाहिए और इनके सामने लक्ष्य था कि हमको इस फील्ड में आगे जाना है, मुझे ह्यूमैनिटीज़ करनी है, और इन्होंने बीए किया। आगे बीए कहाँ से किया और तैयारी कैसे शुरू?
यस सर, वही बीए करने के बाद 2017 में मेरा बीए कंप्लीट हुआ। उसके बाद सर मैंने सिविल सेवक तैयारी के लिए मतलब दिल्ली जाना किया था, तो वहाँ पे एक एक डेढ़ साल तैयारी हुई थी। इसके बाद फिर मैं प्रयागराज में ही ज़्यादातर रहा हूँ। मेरे सात आठ साल जो छात्र जीवन के हैं प्रयागराज में ही बीते हैं। तो सर जब मैं दिल्ली से 2018 में आया तो वही पीसीएस का नोटिफिकेशन आया था, तो मुझे लगा कि मतलब पीसीएस ट्राई करना चाहिए। तो क्योंकि मैं उससे पहले एक अटेम्प्ट UPSC दिया था तो उसमें फेल हो गया था। तो फिर मैंने पीसीएस की ओर देखा और मतलब भगवान की कृपा है, अपनी मेहनत है, तो उसमें मेरा पहली बार में ही हो गया। तो मुझे एक कॉन्फिडेंस आया, घर वालों ने भी, दोस्तों वालों ने भी कहा कि अरे तुम पहली बार में ही निकाले हो, मतलब तुम्हारे अंदर भी कुछ बात है, हाँ तुम कर सकते हो।
बात है।
तो उससे मुझे बहुत मोटिवेशन मिला और फिर मैं इसमें पीसीएस में ही लगा रहा हूँ तब से।
तो <clears throat> एक चीज़ जो आपने देखी कि प्री और मेंस की जो बेसिक स्ट्रेटजीज़ है वो क्या रही और गांव का लड़का कैसे मन बना लेता है, तो आज उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की परीक्षा पास कर आपके सम्मुख बैठा हुआ है। <clears throat> इस सबके संग आ, आ, कुछ ऐसा जो आपने तैयारी के दरमियान, पहले तो दो तीन सवाल मैं मेरे छात्र क्लास करते समय उन्होंने कहा था कि जब कुंदन जी आएंगे तो उनसे कुछ सवाल पूछना। एक तो ये टाइम मैनेजमेंट कैसे करते हैं, पढ़ाई कैसे करते हैं, अपने दिन की दिनचर्या कैसे बनाते हैं, ये एक छोटा सा सवाल ज़रूर बता दें, फिर उसके बाद।
सर मुझे लगता है सर जब तक हम लोग छात्र जीवन में हैं तब तक हम लोग को यह समझना चाहिए कि हम लोग लेबर हैं, वर्कर क्लास हैं, क्योंकि अगर हम लोग अपने डे को एक दिन को यूटिलाइज नहीं करेंगे तो वो समय जो है, समय का चक्र बड़ा बलवान होता है सर, उसकी गति से कोई नहीं छिपा हुआ है, वो सबको अपनी गति दिखा देता है। तो मुझे ऐसा लगता है कि हमें जो है चौबीस घंटे को अपने आठ आठ के तीन सेगमेंट में बांट के तैयारी करनी चाहिए। इसमें है कि मतलब आठ घंटे हमें पढ़ाई करनी चाहिए थी पूरी डेडिकेशन के साथ जी, और बाकी आठ घंटे की अच्छी नींद लेनी चाहिए हमें। और जो आठ घंटे हैं उसमें हमें जैसे अपने इंटरटेनमेंट की चीज़ें हुई, घर परिवार से बात करना हुआ, नहाना धोना हुआ, वॉकिंग हुई, ये सब चीज़ों पे अपने स्वास्थ्य पे, अपने पैशन पे, अपने इंटरटेनमेंट पे ध्यान देना, ताकि अगर हम लोग अंदर से खुश नहीं रहेंगे तो हमारा पढ़ाई में भी मन नहीं लगेगा। जी सर।
मतलब गधों की तरह नहीं पढ़ना है, स्मार्ट स्टडी करनी है, लगे पड़े हैं वो कुछ पढ़ रहे हैं ऐसा नहीं करना है, स्मार्ट जी करना है।
हाँ, स्मार्ट स्ट्रेटजी करनी।
और आ, बहुत सारे किस्से हैं इनके जो हम सुनते हैं, आ, लेकिन अभी बातचीत के दौरान जब बैठे आज तो ये बता रहे थे कि इनकी शुरू से जी के जी एस पढ़ने की प्रवृत्ति थी। जैसे लोगों की हॉबी होती है ना कि कोई कहानी किससे पढ़ता है, ये जी के जी एस वाले थे और जी के जी एस उन्होंने पढ़ा है और जी के जी एस की उस रुचि की वजह से आपने फाइनली भी ये लिया। तो <clears throat> उसके अलावा कोई ऐसा किस्सा जो घर परिवार में बचपन का रहा हो, जो आपको याद आ रहा हो, दोस्ती घर का परिवार का बचपन का, जिसने आपकी पढ़ाई को मोड़ दिया हो, ऐसा कोई किस्सा?
सर ऐसा है, इसमें यही था कि मतलब मैं अपने मोटिवेशन के लिए सिर्फ अपने माँ बाप को ही देखता था। लोग मतलब मैं देखता हूँ यूट्यूब पे हुआ ऐसे वैसे बड़े बड़े मोटिवेशनल स्पीकर हैं। सर मैं मतलब तीन बार असफल हुआ हूँ, चौथी बार interview से फेल हुआ हूँ, पांचवी बार में जाके कंप्लीट हुआ है। तो लोग पूछते हैं कि भाई इतने दिन तक कैसे सस्टेन करते रहे। मुझे लगता है जो मेरी ग्रामीण पृष्ठभूमि रही है, जो मैंने अपने परिवेश से सीखा है और अपने माता पिता को ही अपना इंस्पिरेशन माना है कि अगर जो है मैं मेहनत करूँगा और अपने लिए कुछ करूँगा तो उससे जो है मेरे माँ बाप को कितनी खुशी मिलेगी उनके चेहरे पे। तो और आज मैं जब सफल हो गया हूँ तो उनके चेहरों को देखता हूँ तो मुझे मतलब गर्व महसूस होता है। मेरे पिताजी आज मतलब मेरे नाम से जाने जाते हैं, तो बहुत उससे बड़ी खुशी कोई नहीं।
ये एकदम सच है जो आखिरी में बात कही गई कि जब पिताजी गर्व से कहें कि मेरा बेटा डिप्टी जेलर है, ये जो खुशी होती है ना, बस इसी खुशी के लिए पढ़ना होता है। और ये जिस दिन जज्बा आपके भीतर आ जाता है तो उस दिन जो समय आपका धीमे धीमे बीतता है वो बीतना बंद हो जाता है, आपको उसको यूटिलाइज़ करते हैं। और मेरा मानना है कि हर दिन, हमारे गुरु पंडित श्री राम शर्माचार्य कहते हैं कि हर दिन जन्म और हर दिन मरना होता है। जिस दिन आँख खुलती है जब सुबह सुबह तो मान लीजिए नया जन्म हुआ है, और रात को जब सोने चले तो मान लीजिए मर जाएँगे। इस अपनी खुली आँखों की जो गतिविधियाँ हैं बस इनको मैनेज कर लीजिए, उस समय को पूरा जी लीजिए तो आप अपनी ज़िंदगी को भरपूर जिएंगे। तो ये ज़िंदगी का भरपूर जीना आप जिए। और कुंदन सिंह की कहानी हम सबको और बहुत सारे लोगों को इंस्पायर करेगी। तो जाते जाते एक शेर मुझे लगता है कि कुंदन पर एकदम सटी, हाँ ज़रूर,
सर एक चीज़ सर मैं कहना सर मैं अपने एस्पिरेंट बंधुओं से कहना चाहता हूँ, क्योंकि असफलता इस इस जर्नी का पार्ट है, मतलब असफलता मिलेगी, असफलता के सोपान से ही सफलता मिलेगी। तो एक चीज़ जो मुझे, मैं मतलब बहुत असफल हुआ हूँ आज तब जाके सफल हुआ। तो एक चीज़ जो मुझे कहनी थी, जो मुझे बहुत इंस्पायर करती है लाइन, कि असफलता एक चुनौती है, इसे स्वीकार करो, क्या कमी रह गई देखो और सुधार करो, जब तक न सफल हो नींद चैन को त्यागो तुम, संघर्ष का मैदान है मत छोड़ भागो तुम, कुछ किए बिना यूँ ही जय जयकार नहीं होती, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती।
क्या बात, क्या बात है। और बस कोशिश करते रहना है और पूरी शिद्दत से करना है। और ये जो कुंदन की कहानी तो बहुत लंबी है और इस कहानी को तो हाँ धारावाहिक बनाया जाए तो एक एक ज़िंदगी एक उपन्यास होती है। एक उपन्यास ट्वेल्थ फेल आ जाता है, उस पर एक फिल्म बन सकती है। तो न जाने कितने ट्वेल्थ फेल या न जाने कितने कुंदन सिंह की ज़िंदगी पर एक एक उपन्यास लिखा जा सकता है। और मुझे लगता है कि कुंदन की ऐसी ही कहानी है अपने घर परिवार को देखते हुए। और एक छोटी सी बात, ये सब बातें ज़रूरी नहीं कही जाए, लेकिन मेरा मन है मैं कहूँ, जब ये पहली बार कोचिंग करने गए थे तो गेहूँ बेच कर रुपया मिला था और उस रुपये को लेकर ही कोचिंग करने गए थे। बीच में आ, इनकी तबीयत ख़राब हुई, गले में कुछ ट्यूबरकुलोसिस जैसी समस्या आई और ये अपनी तैयारी को बीच में ब्रेक करके, कितने संघर्ष होते हैं आदमी के, मतलब एक एक किस्सा, एक एक कहानी, एक एक कहानी बना सकता है, किताब बना सकता है। उसके बाद लौट के आए, लौट के आने के बाद फिर पूरी तरीके से समाप्त एकदम तैयारी और उसको दोबारा नए सिरे से शुरू किया और फाइनली आज इस मकाम पर हैं। तो संघर्षों को कहना तो बड़ी लंबी किस्त हो जाती है, लेकिन बस इतना समझ लीजिए कि अंततः बिना करे इस दुनिया में मिलता कुछ नहीं है, तो वो करना पड़ेगा इनकी कहानी। और बाकी हम लोग बैठे हैं जलाने के लिए, आपके भीतर की लौ को जलाने के लिए, आपके भीतर की आग को भड़काने के लिए हम बैठे हैं। अध्यापक का काम ये नहीं होता है, मैं ये नहीं कहता मैंने इनका सिलेक्शन करवाया भाई, इन्होंने खुद किया। कोई भी एजुकेटर किसी का सिलेक्शन नहीं करवाता, बस वो आपको तैयार करता है, वो आपको मांझता है, वो आपको रास्ता दिखाता है, उजाला दिखाता है। तैयार आपको होना पड़ता है, जाना आपको पड़ता है, लड़ना आपको पड़ता है। अपना संघर्ष, हर व्यक्ति को अपने हिस्से का संघर्ष झेलना पड़ता है। इनकी कहानी कुछ और है, आपकी कहानी कुछ और होगी। मैं चाहता हूँ आपकी भी कोई कहानी हो और आप इसी तरह हमारे बगल में बैठें, अपनी कहानी हमसे साझा करें। ईश्वर से यह प्रार्थना करता हूँ। बाकी आपको, आप हमको इस चैनल पर देखते रह सकते हैं और पटवारी से पीसीएस तक कोई भी तैयारी हो, हिंदी के बारे में एक छोटी सी बात, हिंदी तैयारी के बारे में आप कहना चाहेंगे अन्य लोगों को?
सर हिंदी के लिए मैं यही कहना चाहूँगा कि one one stop solution Amarnath Guru ji हैं। कहीं भी रहे दुनिया में कहीं भी रहे हिंदी के लिए सर सिर्फ आपकी ओर देखें तो जीवन धन्य हो जाएगा।
अच्छा, ये मास्टर साहब खाली पढ़ाते, पढ़ाने के अलावा कुछ करते हैं?
<laughs> सर पढ़ाई के अलावा जीवन भी सिखाते हैं तो अगर जीवन भी सीखना है पढ़ना है हँसी मजाक में तो गुरु जी के पास आइए।
तो बस एक आखिरी शेर कि आ, ऐसे मेहनती लड़कों के लिए, ऐसे गांव के लड़कों के लिए ये कहता हूँ, जो जीवन में असफलता से घबरा जाते हैं ना, मैं आपको बताऊं कि इस बार इन्होंने तीन लगातार सफलताएं मिली। जब आप तैयारी कर रहे होते हैं तो आपको डर लगता है हाय एक भी नौकरी मिल जाए, लेकिन मैं क्लास में हर तेरह बरस हो गया मुझे पढ़ाते हुए, ऑनलाइन और ये यूट्यूब यूट्यूब पे तो अब मैं आ रहा हूँ, वरना तेरह बरस हो गया पढ़ाते हुए। और मैं हर बार यही बच्चों से कहता हूँ कि बच्चा आम जब तक पकता नहीं है तब तक टपकता नहीं है। तो वो पकापन जब आप में आ जाएगा तो सफलताएं ऐसे बरस के आएंगी। तो कौन कौन से आपके इधर ताज़ा सिलेक्शन हुए जरा वो भी बता दें।
सर वही सिलेक्शन नहीं हो रहा था तो फिर मैंने बीएड कर लिया था, अभी कंप्लीट हुआ है अगस्त 2023 में। तो मैंने बीपीएससी में एक मिडिल स्कूल की भर्ती आई थी सिक्स टू एट, तो उसमें मैंने भरा था, तो उसमें मेरी सर इलेवेंथ रैंक आई थी आठ हज़ार बच्चों में। उसमें मेरा सिलेक्शन हुआ था, दिसंबर में हुआ था, मेंस के रिजल्ट के बाद हुआ था। मैंने उसको होल्ड पे रखा था कि इसमें अगर हो जाता है तो इसी को करेंगे।
ईश्वर ने वो दुआ कबूल की। तो आपका भी जब सिलेक्शन एक होगा ना तो एक साथ कई होंगे, तो चिंता नहीं करनी है। और किसी भी तरह की कोई दुविधा हो चले आना, हम हैं, बड़े भैया समझना, अध्यापक समझना, गुरुजी समझना, लेकिन कभी परेशान मत होना। जब तुमको लगे कि कोई दुविधा है तो आना, यहीं इसी कमेंट में कमेंट कर देना, हम तुमसे मिलेंगे तुम्हारी दुविधा को दूर करने के लिए। और जब तमाम सारी असफलताएँ मिलती हैं और उस असफलता के बाद सफलता मिलती है, तो अब मुझे अपनी बात को इसी शेर से ख़त्म करना चाहिए कि जहाँ पहुँच के कदम डगमगाए हैं सबके, जहाँ पहुँच के कदम डगमगाए हैं सबके, उसी मकाम से अब अपना रास्ता होगा, उसी मकाम से अब अपना रास्ता होगा। बहुत बहुत धन्यवाद। मैं हूं आपका एजुकेटर अमरनाथ और ये आपका चैनल hindi bhaskar. किसी भी परीक्षा के लिए आप निसंदेह यहाँ आ सकते हैं, हिंदी तो पढ़ेंगे, उसके अलावा भी कोई तैयारी करनी हो तो हम हैं बैठे आपकी समस्या का समाधान करने के लिए। एक बार आप भी धन्यवाद कह दें।
धन्यवाद, धन्यवाद सर।
और बहुत शुक्रिया आप सभी का। Bye bye.